हेलो, आज इस video में हम Present Perfect tense की बात करेंगे। सबसे पहले Present Perfect tense का क्या स्ट्रक्चर होता है इसके बारे में बात करेंगे। Present Perfect tense का अफर्मेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस हैज़ और have plus third form of the verb, जिसे आप पास्ट पार्टिसिपल भी कह सकते हैं, प्लस ऑब्जेक्ट। नेगेटिव सेंटेंस में नॉट ऐड कर दिया जाता है। स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट प्लस हैज़ और have plus not plus third form of the verb plus object. Interrogative sentence में helping verb start of the sentence लिखा जाता है, हैज़ और have plus subject plus third form of the verb plus object. Present perfect tense का यूज़ तब किया जाता है जब कोई काम हो चुका है लेकिन उसका इफेक्ट, उसका प्रभाव या उसकी रिलेवेंस जो है वो प्रेजेंट में है, प्रेजेंट के ऊपर उसका कुछ इफेक्ट पड़ रहा है, प्रेजेंट में उसका कुछ प्रभाव पड़ रहा है। जैसे मान लीजिए एक टीचर ने एक स्टूडेंट को होमवर्क दिया दो दिन पहले। अब होमवर्क दो दिन पहले दिया गया, आज संडे है और उस बच्चे का दोस्त उसके साथ खेलना चाहता है, लेकिन वह बच्चा अपने दोस्त के साथ जा नहीं सकता खेलने के लिए क्योंकि उसने अपना होमवर्क नहीं किया है। होमवर्क दो दिन पहले दिया गया लेकिन उसका इफेक्ट, उसका रिलेवेंस अभी है, प्रेजेंट में पड़ रहा है क्योंकि, क्योंकि उसने होमवर्क नहीं किया है, इस वजह से वह अपने दोस्त के साथ नहीं जा सकता। तो वह बच्चा इस सेंटेंस को इस तरह से कह, कह सकता है कि I can't go for play because I haven't completed my homework, कि मैं खेलने के लिए नहीं जा सकता क्योंकि मैंने अपना होमवर्क कंप्लीट नहीं किया। होमवर्क भले ही पास्ट में दिया गया लेकिन उसका इफेक्ट क्योंकि अभी प्रेजेंट में पड़ रहा है तो हमने प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस यहाँ पर यूज़ कर लिया। इसी तरह से कोई भी काम जो पास्ट में हुआ लेकिन उसका इफेक्ट या रिलेवेंस प्रेजेंट में हो रहा है, प्रभाव प्रेजेंट के ऊपर पड़ रहा है, तो हम Present Perfect tense का यूज़ करते हैं। मान लीजिए एक बच्चा है जिसका पैर की हड्डी टूट गई है आज से चार दिन पहले।
आज उसकी फैमिली मेम्बर्स पिकनिक के लिए जा रहे हैं, लेकिन यह बच्चा नहीं जा सकता क्योंकि उसके पैर की हड्डी टूटी हुई है। अब इस बच्चे का पैर आज से चार या पाँच दिन पहले टूटा, लेकिन उसका इफेक्ट आज पड़ रहा है कुछ, लेकिन उसका प्रभाव, इसकी रिलेवेंस आज है, प्रेजेंट में कुछ पड़ रही है कि उस टूटे हुए पैर के कारण वह आज पिकनिक पे नहीं जा सकता। The child can't go to picnic with his family members because he has broken his leg. तो इसी तरीके से कोई काम भले ही पास्ट में हुआ है, लेकिन उसका इफेक्ट, प्रभाव यदि प्रेजेंट पे पड़ रहा है तो हम Present Perfect tense का यूज़ करते हैं। यानी Present Perfect tense एक तरीके से पास्ट और प्रेजेंट के बीच में एक ब्रिज, एक पुल का काम करता है। Present Perfect tense का यूज़ एक और तरीके से हम तब करते हैं जब हम कहना चाहें कि कोई भी काम जब उस काम की शुरुआत हुई उस समय से लेकर अब तक कितना हुआ है या कितनी बार हुआ है। जैसे यदि मैं कहूँ कि I have watched Hum Aapke Kaun movie ten times, इसका मतलब है कि हम आपके कौन मूवी जब रिलीज़ हुई उस समय से लेकर आज तक मैंने इस मूवी को दस बार देखा है। यानी कि किसी काम की शुरुआत से लेकर अब तक कोई काम कितनी बार हुआ है, तो उसके लिए भी हम Present Perfect tense का यूज़ करते हैं। इसी तरह से यदि मैं कहूँ कि I have never been to Shimla, इस सेंटेंस का मतलब है कि जन्म से लेकर आज तक, अभी तक मैं शिमला कभी नहीं गया। लेकिन यदि मैं कहूँ I have been to Jaipur ten times, इसका मतलब है कि जन्म से लेकर आज तक मैं जयपुर दस बार जाकर वापस आ चुका हूँ। प्रेजेंट परफेक्ट के दो सेंटेंस में डिफरेंस देखिए। यदि मैं कहूँ कि Ram has gone to Jaipur, इस सेंटेंस का मतलब है राम जयपुर जा चुका है। ये सेंटेंस Present Perfect tense का है। लेकिन यदि मैं कहूँ Ram has been to Jaipur five times, इसका मतलब है राम अपने जीवन में अपने जन्म से लेकर आज तक पाँच बार जयपुर जाके वापस आ चुका है। ये दोनों ही सेंटेंस Present Perfect tense के थे, लेकिन दोनों का यूज़ अलग-अलग तरीके से किया गया। एक और एग्जाम्पल देखिए। मान, मान लीजिए कोई एक्टर है जिसने आज तक पचास फिल्मों में काम किया है और अभी वह जीवित है और उसने फिल्मों से रिटायरमेंट नहीं लिया है, तो हम कह सकते हैं actor Vivek has acted in fifty movies so far.
यानी कि विवेक ने जब से फिल्मों में काम करना शुरू करा उस समय से लेकर अभी तक उसने 50 फिल्मों में काम कर लिया है। लेकिन यदि मैं यही सेंटेंस किसी एक ऐसे एक्टर के बारे में कहना चाहूँ जो इस दुनिया में नहीं है या जिसने फिल्मों से रिटायरमेंट ले लिया है, यानी कि एक ऐसा व्यक्ति जो कि फिल्मों में और आगे काम नहीं कर सकता, तो उस सेंटेंस को हम Present Perfect tense में नहीं लिखकर simple past tense में लिखेंगे। एग्जाम्पल देखिए, actor Sunil acted in more than 500 movies in his film career. Actor Sunil ने अपने फिल्म कैरियर में 500 से भी ज़्यादा फिल्मों में काम किया। तो इस तरह के सेंटेंसेस में हम Present Perfect tense का यूज़ नहीं कर सकते जिसमें किसी व्यक्ति ने उस फील्ड में अब काम करना बंद कर दिया है या फिर उसका देहांत हो चुका है, यानी उस फील्ड में उसका वह काम अब आगे नहीं बढ़ सकता, तो उस सेंटेंस को हम फिर Present Perfect tense में हम नहीं लिखते। यदि सेंटेंसेस में कुछ ऐसे वर्ड्स आ जाए जो पास्ट को इंगित करें, पास्ट के बारे में बताए कि हम पास्ट की बात कर रहे हैं, तो उन वर्ड्स के साथ में कभी भी हम Present Perfect tense का यूज़ नहीं करते। वहाँ पे हमें पास्ट टेंस के सेंटेंसेस यूज़ करने पड़ते हैं, जैसे ago, yesterday, last year, last day, previous month, previous week, in 2014, in 2018, in 1957, etcetera. यानी कि ऐसे वर्ड्स जो ये बताए कि काम पास्ट में हुआ, उन वर्ड्स के साथ में कभी भी Present Perfect tense का यूज़ नहीं कर सकते हम। उन सेंटेंसेस के साथ में हमें पास्ट टेंस यूज़ करना पड़ता है। For example, Tanhaji movie released in 2019। Tanhaji movie 2019 में रिलीज हुई, क्योंकि इन 2019 ये पास्ट को इंगित कर रहा है, तो यहाँ पे हमने simple past tense का सेंटेंस यूज़ कर लिया। इसी तरह से Present Perfect tense और Present perfect continuous tense में हम ऐसे डिफरेंस कर सकते हैं कि यदि कोई काम पास्ट में शुरू हुआ है और अभी तक कितना हुआ है, तो हम प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं। जैसे Ram has written 10 stories since morning, यानी राम ने सुबह से लेकर अब तक 10 स्टोरीज लिख दी। इसी सेंटेंस को यदि हमें Present perfect continuous tense में डालना चाहूँ तो मैं कहूँगा Ram has been writing stories since morning. Ram सुबह से स्टोरीज लिख रहा है और अभी भी वह काम जारी है। यदि मैं सेंटेंस में क्वांटिटी डालूंगा तो वहाँ पे मुझे Present Perfect tense का सेंटेंस बनाना पड़ेगा। जैसे कि मैंने कहा Ram has written 10 stories since morning, Ram ने सुबह से 10 स्टोरीज लिख दी।
लेकिन क्वांटिटी नहीं है और मैं बोल रहा हूँ कि अभी भी काम जारी है, तो मैंने कहा Ram has been writing stories since morning. Ram सुबह से कहानियाँ लिख रहा है और अभी भी वह काम जारी है, कंटिन्यू। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.